Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज हम पढ़ने वाले हैं जो कार्बोहाइड्रेट्स का मैंने पार्ट वन अपलोड किया था कल, उसी के आगे हम कंटिन्यू करेंगे। आज हम कार्बोहाइड्रेट्स वाला टॉपिक कंप्लीट करने वाले हैं। इसके बाद एक और वीडियो आएगी जो कल मैं अपलोड करूंगी, जिसमें आपसे डिस्कस किया जाएगा कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म के बारे में, जो कि आप में से काफ़ी सारे बच्चों ने पूछा था। तो पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कार्बोहाइड्रेट्स के आपको याद रखने हैं। तो कार्बोहाइड्रेट्स हम लास्ट टाइम जो डिस्कस कर रहे थे उसी की कॉन्टीन्यूटी में ये वीडियो है, तो पार्ट टू आप इसे बोल सकते हो। तो कार्बोहाइड्रेट्स में सबसे पहले आपको जो पॉइंट याद रखना है वो ये कि हमारी बॉडी में कौन से ऐसे ऑर्गन्स हैं जिन्हें कार्बोहाइड्रेट्स की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो first is brain, major organ is brain, लेकिन ब्रेन के अलावा कुछ और सेल्स भी हैं जिन्हें कार्बोहाइड्रेट्स की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, उन्हें हम बोलते हैं रेड ब्लड सेल्स। तो ब्रेन और रेड ब्लड सेल्स जो होते हैं ये कम्प्लीटली डिपेंडेंट होते हैं ऑन कार्बोहाइड्रेट्स, कम्प्लीटली डिपेंडेंट। ये ज़रूर आपको याद रखना है, ब्रेन वाली चीज़ तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, completely dependent on carbohydrates. Next point जो आपको याद रखना है वो ये कि मैंने आपसे डिस्कस किया था कल कि मोनोसेकेराइड्स जो होते हैं उनके अंदर three carbon, four carbon, five carbon या सिक्स कार्बन हो सकते हैं। सिक्स कार्बन वाली शुगर्स के मैंने आपको एग्जाम्पल डिस्कस किए थे जिनमें से ग्लूकोज था, फ्रक्टोज था। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ four carbon and five carbon वाली शुगर्स के एग्जाम्पल। फाइव, तो फोर कार्बन में अगर आप देखोगे तो उसका, उसको हम क्या बोलते थे, टेट्रोज बोलते थे, और इसमें एग्जाम्पल आएगा इरिथ्रोज। इरिथ्रोज कहाँ से टर्म आई है, इरिथ्रोसाइट्स से, जो कि होते हैं रेड ब्लड सेल्स। इसके अलावा फाइव कार्बन की अगर आप बात करो तो इसमें राइबोज शुगर काफ़ी फेमस है जो आरएनए में पाई जाती है। इसके अलावा एक और है शुगर जिसे अरेबिनोज बोलते हैं। अरेबिनोज के अलावा जाइलोज नाम की शुगर जो है वो भी फाइव कार्बन शुगर में इंक्लूडेड है। नेक्स्ट चीज़ हम क्या डिस्कस करेंगे कि सारे जो भी नेचुरली अकरिंग शुगर्स होती हैं या नेचुरली अकरिंग कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो किस फॉर्म में पाए जाते हैं। हमने डिस्कस किया था डी एंड एल फॉर्म्स। तो डी शुगर्स जो होती हैं वो होती हैं नेचुरली अकरिंग शुगर्स। तो नेचर में आपको जो मिलेंगी मोस्टली शुगर्स, यानी बॉडी के अंदर जो भी आपको शुगर्स मिलेंगी वो मोस्टली डी शुगर्स होती हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। नेक्स्ट आपको ये भी याद रखना है क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर डी शुगर्स ही मिलती हैं, इसीलिए हमारी बॉडी सिर्फ डी शुगर्स का ही मेटाबॉलिज्म फॉलो कर पाती हैं। They can only metabolize D sugars, ठीक है।
नेक्स्ट चीज आपको क्या याद रखनी है, नेक्स्ट ये कि जो हम डी या एल टर्म्स यूज करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि कोई शुगर है जिसके नाम के आगे डी लिखा है तो वो हमेशा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही रोटेशन शो करे। हो सकता है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी रोटेशन शो कर सकती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम डी ग्लूकोज की बात करें तो डी ग्लूकोज जो है ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है। बट अगर हम डी फ्रक्टोज की बात करेंगे तो वो डेक्स्ट्रो रोटेटरी बिल्कुल भी नहीं होता है, it is levo rotatory. Is this clear? चलो नेक्स्ट चीज डिस्कस करते हैं अब कार्बोहाइड्रेट्स का नेक्स्ट पॉइंट। इसके अलावा हमने क्या डिस्कस किया था लास्ट टाइम, पॉलीसेकेराइड्स डिस्कस किए थे। पॉलीसेकेराइड का अगर हम एग्जाम्पल लें तो एक है स्टार्च। स्टार्च एक पॉलीसेकेराइड है जो किस किस से मिलके बना होता है ये सबको पता होगा, अमाइलोज से मिलके बना होता है। और एक और चीज होती है जिसे हम बोलते हैं अमाइलोपेक्टिन। तो ये दोनों चीजों से मिलके स्टार्च बना होता है। इसमें आपको जो बॉन्ड फॉर्मेशन है वो याद रखनी है। अमाइलोज शुगर स्ट्रेट चेन होती है शुगर्स की, इसीलिए इसे अल्फा वन फोर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड इसमें पाया जाता है। बट जो अमाइलोपेक्टिन होती है वो ब्रांच्ड होती है, तो ब्रांच पॉइंट्स पे जो हमेशा बॉन्डिंग फॉर्म होती है वो अल्फा वन सिक्स होती है। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट अगर हम इम्पॉर्टेंट पॉइंट देखें जो कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड है, तो स्टार्च एक uh, हमने स्टोरेज पॉलीसेकेराइड डिस्कस कर ली है। नेक्स्ट एक और हम स्टोरेज पॉलीसेकेराइड डिस्कस करेंगे जिसे ग्लाइकोजन बोलते हैं। अब ग्लाइकोजन कहाँ पाया जाता है? एनिमल्स के अंदर स्टोरेज की फॉर्म है ये, और ये दो जगह पाया जाता है, एक है लिवर और दूसरी है मसल्स। तो मसल्स एंड लिवर के अंदर ग्लाइकोजन पाया जाता है। और ये करता क्या है, ये इसके अंदर अगर हम बॉन्ड फॉर्मेशन देखें तो कौन सी होती है, तो इसके अंदर भी alpha one four and alpha one six present होती है। ये डिपेंड करेगा कि ब्रांच पॉइंट है या नहीं है। अगर स्ट्रेट चेन वाला रीजन है तो अल्फा वन फोर होती है, ब्रांच वाला रीजन है तो अल्फा वन सिक्स होती है। ग्लाइकोजन एक्चुअली में एक ब्रांच्ड पॉलीसेकेराइड है सुक्रोज के अमाइलोपेक्टिन की तरह, बस अमाइलोपेक्टिन से थोड़ा ज्यादा ब्रांच्ड होती है ग्लाइकोजन। नेक्स्ट अगर हम एक स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड की बात करें तो उसमें एग्जाम्पल आता है सेल्यूलोज। अब सेल्यूलोज अगर आप देखोगे तो इसके अंदर प्रेजेंट होती है beta one four linkage, beta present होती है यहाँ, अल्फा नहीं होती है, बीटा वन फोर लिंकेज यहाँ प्रेजेंट होती है। अब इस लिंकेज को तोड़ने का काम जो करता है वो एक टाइप का एंजाइम करता है जिसे बोला जाता है सेलोबाइज।
आपको पता होगा एज टर्म यूज करते हैं एंजाइम के एंड में, अगर नहीं पता है तो एंजाइम वाली वीडियोस देखो जो मैंने अपलोड की हुई है पहले से ही। तो सेलोबायोज बायोज नाम का एक एंजाइम होता है जो सेल्यूलोज के बीटा वन फोर लिंकेजेस को ब्रेक करता है। अब ये एंजाइम हमारी बॉडी के अंदर या किसी भी एनिमल की बॉडी के अंदर एब्सेंट होता है, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, it is absent in animals including humans, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारी बॉडी जो है सेल्यूलोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाती है। तो आपने ये चीज़ सुनी होगी कि जो टर्माइट्स होते हैं वो इजीली सेल्यूलोज को डाइजेस्ट कर पाते हैं क्योंकि उनके गट के अंदर प्रेजेंट होता है ये एंजाइम, बट हमारे अंदर नहीं है। नेक्स्ट एक और पॉलीसेकेराइड की अगर हम बात करें तो वो है इन्यूलिन। इन्यूलिन शायद मैंने पीछे डिस्कस नहीं किया था। इन्यूलिन एक टाइप का होमोपॉलीसेकेराइड है, मतलब सेम टाइप की सब यूनिट से मिलके बना होता है। अब वो सब यूनिट्स कौन सी हैं? डी फ्रक्टोज नाम की सब यूनिट्स वो होती हैं। और इन्यूलिन होता क्या है? ये एक टाइप का रिजर्व फूड मटेरियल है जो कहाँ पाया जाता है? डालिया, डेंडेलियन, अनियन, गार्लिक, इन सब के बल्ब्स या ट्यूबर्स में पाया जाता है। अब किसी के बल्ब होंगे, किसी के ट्यूबर होंगे, तो उसके अकॉर्डिंग बता रही हूँ। अनियन और गार्लिक के तो बल्ब होते हैं, बाकी दोनों के ट्यूबर्स होते हैं। तो इनके बल्ब या ट्यूबर्स के अंदर इन्यूलिन पाया जाता है। एक टाइप का स्टोरेज पॉलीसेकेराइड है इन्यूलिन भी। सेल्यूलोज क्या था? सेल्यूलोज और काइटिन स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड थे क्योंकि वो स्ट्रक्चर फॉर्म कर रहे हैं, सेल वॉल में प्रेजेंट है। बट इन्यूलिन की बात करोगे, स्टार्च या ग्लाइकोजन की बात करोगे तो ये सब क्या होते हैं? स्टोरेज पॉलीसेकेराइड होते हैं क्योंकि ये रिजर्व फूड मटेरियल को स्टोर करते हैं। चलो नेक्स्ट चीज डिस्कस करते हैं, एक और स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड जिसे बोला जाता है काइटिन। काइटिन कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है बताओ भाई? एक्सोस्केलेटन में प्रेजेंट होता है। किस चीज के एक्सोस्केलेटन में? इंसेक्ट्स के। अब इंसेक्ट्स के अंदर स्केलेटन जो होता है वो बॉडी के बाहर होता है। मेनली ऐसा बोला जाता है कि उनके विंग्स वगैरह जो है वो स्केलेटन का पार्ट है। तो एक्सोस्केलेटन जो इंसेक्ट्स का होता है वहां पे काइटिन प्रेजेंट होता है। इसके अलावा कुछ क्रस्टेशियंस के अंदर भी ये प्रेजेंट होता है, कुछ क्रस्टेशियंस के अंदर भी काइटिन प्रेजेंट होता है। काइटिन, काइटिन जो होता है इसके अंदर कौन सा सब यूनिट होती है जिससे ये बना होता है, तो उसे बोलते हैं N acetyl glucose amine. N acetyl glucose amine से मिलके ये बना होता है। और इसके अंदर कौन सी लिंकेज होगी अगर बोलेंगे तो बीटा वन फोर, जैसी सेल्यूलोज में थी वही वाली लिंकेज यहाँ भी काइटिन के अंदर भी प्रेजेंट होती है। काइटिन के अलावा एक और चीज़ हम डिस्कस कर लेते हैं, एक पॉइंट आप नोट करोगे कहीं पढ़ोगे तो आपको मिलेगा म्यूकोपॉलीसेकेराइड नाम की चीज़। म्यूकोपॉलीसेकेराइड, अब ये होते क्या हैं?
ये एक टाइप के हेटेरोपॉलीसेकेराइड्स होते हैं, यानी डिफरेंट सब यूनिट से मिलके बने होते हैं। हेटेरोपॉलीसेकेराइड्स हैं, इन्हें ग्लाइकोज अमीनो ग्लाइकेंस भी बोलते हैं, तो ये भी इनके लिए एक टर्म यूज होती है, यहाँ लिख लेते हैं ग्लाइकोज अमीनो ग्लाइकेंस, ये वाली टर्म भी इनके लिए यूज की जाती है। अगर हम म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स के एग्जाम्पल देखें तो इनके एग्जाम्पल्स में आता है हाइलुरोनिक एसिड, आपने सुना होगा बहुत सारे लोग अपनी स्किन पे लगाते हैं ड्रॉपर की हेल्प से, वो है ये। ये मेनली क्या करता है, कनेक्टिव टिश्यूज में प्रेजेंट होता है, तो कोलेजन वगैरह की प्रोडक्शन को बढ़ा देता है, एंटी एजिंग होता है, इसीलिए लोग इसका सीरम यूज करते हैं, हाइलुरोनिक एसिड। इसके अलावा एक और एग्जाम्पल अगर हम लें तो वो है हेपेरिन। हेपेरिन भी आपने सुना होगा, ये एक टाइप का क्या है, हार्मोन है, प्रोटीन है, म्यूकोपॉलीसेकेराइड है, जो कि एंटी कोगुलेंट की तरह काम करता है, खून का थक्का जमना जमने नहीं देता है, एंटी कोगुलेंट, ब्लड क्लॉटिंग से रोकता है। तो हेपेरिन भी एक म्यूकोपॉलीसेकेराइड है। इसके अलावा एक और अगर हम कनेक्टिव टिश्यू के अंदर पाए जाने वाले म्यूकोपॉलीसेकेराइड की बात करें तो उसे बोला जाता है कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट, कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट। तो मैंने म्यूकोपॉलीसेकेराइड में तीन एग्जाम्पल डिस्कस करे हैं आपसे, hyaluronic acid, heparin and chondroitin sulphate. इनमें से hyaluronic acid and chondroitin sulphate connective tissue के एग्जाम्पल्स हैं। हेपेरिन एक एंटी कनेक्टिव टिश्यू के एग्जाम्पल नहीं है, उनके अंदर पाए जाते हैं, बट हेपेरिन जो है वो एक टाइप का एंटी कोगुलेंट है। कुछ और टर्म्स भी कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड आपको सुनने को मिलेंगी, जिन्हें बोला जाता है प्रोटियोग्लाइकन। तो प्रोटियोग्लाइकन एक टर्म यूज होती है जिसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि कार्ब्स के साथ, कार्बोहाइड्रेट्स के साथ क्या जुड़ा होगा, प्रोटियो मतलब प्रोटीन, प्रोटीन जुड़ा होगा। एक और टर्म यूज होती है जिसे बोला जाता है ग्लाइकोप्रोटीन। अब दोनों में क्या अंतर है? दोनों में अंतर इतना है कि ग्लाइकोप्रोटीन में कार्बोहाइड्रेट्स का अमाउंट कम होता है, तो यहाँ कार्बोहाइड्रेट्स जो होंगे लेस देन टेन परसेंट होंगे और साथ में प्रोटीन प्रेजेंट होगा। बट अगर आप प्रोटियोग्लाइकन की बात करोगे तो उसमें प्रोटीन जो है वो कम होता है, कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा होते हैं, मोर देन टेन परसेंट। एक और पॉइंट की हम बात कर लेते हैं, एक और सब्सटेंस है जिसे ग्लाइकोकैलिक्स बोलते हैं, ये आपने सुना होगा काफ़ी। ग्लाइकोकैलिक्स बैक्टीरिया वगैरह या यूकैरियोट्स की, कुछ यूकैरियोट्स की सेल वॉल के बाहर आ, आ, बाहर वाले सरफेस के ऊपर प्रेजेंट होता है। तो ग्लाइकोकैलिक्स जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट्स की एक टाइप की लेयर होती है जो पूरे सरफेस को कवर करती है। तो यहाँ कार्ब्स प्रेजेंट हैं। इसके अलावा एक और टर्म यूज होती है जिसे बोला जाता है ग्लाइकोफोरेंस।
तो ग्लाइकोफोरिन्स जो होते हैं ये इरिथ्रोसाइट्स यानी रेड ब्लड सेल्स जो होते हैं उनकी मेम्ब्रेन के ग्लाइकोप्रोटीन का नाम है। Is this clear? हमने कार्बोहाइड्रेट्स के कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स के बारे में आज डिस्कस किया है। इसके नोट्स भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, आप डाउनलोड कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो आने वाली है कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म के बारे में, वो कल आएगी। So stay tuned and thank you.